नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार न्यूज़ के साथ। जी हाँ दोस्तों, बहुत अच्छी न्यूज़ है आप सभी के लिए। जैसा कि आप सभी ने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा कि छत्तीसगढ़ में दो सौ बयानवे पदों से अधिक जो भर्ती का विज्ञापन है वो 10 फरवरी के बाद निकलेगा और ये कौन सा भर्ती विज्ञापन है हम इस बारे में पूरी चर्चा करेंगे। साथ में बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि जूनियर इंजीनियर के सिविल के जो 400 पद है उसकी भर्ती कब निकलेगी, इस संबंध में भी हम बातचीत करेंगे। बिना किसी देरी किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, तो आप सभी इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जल्द सब्सक्राइब करें तथा बाजू में जो बेल आइकन है आप उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि आपको CGPSC VYAPAM तथा अदर एग्जाम की लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्द मिल सके। बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि कल जो है CGPSC में आप लोगों ने कंटिन्यू देख रहे हैं कि सहायक संचालक के अलग-अलग विभागों से वैकेंसियाँ निकल रही है। कल जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था कि सहायक पंजीयक जो सीधी सी बात है उद्योग विभाग की वैकेंसी थी, ये सेम वैकेंसी आप असिस्टेंट डायरेक्टर इंडस्ट्री की समकक्ष बोल सकते हैं, उसी प्रकार का ही पद है। उसकी जो भर्ती परीक्षा हुई थी 2016 में हुई थी असिस्टेंट डायरेक्टर इंडस्ट्री की, ये भी जो है उसी प्रकार का पद है सहायक पंजीयक का, जहाँ पे कोई भी अप्लाई कर सकता है। रही बात विधिअधिकारी का भी जो पद निकला है वो भी दो पद निकला हुआ है और उसके लिए भी जो है विधि से जो स्नातक किए हुए हैं उन लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। इस प्रकार से आप लोगों ने देखा कंटिन्यू CGPSC ने तीन दिन में सहायक संचालक की तीन अलग-अलग पदों पर वैकेंसियाँ निकाल दी। आप सभी बहुत सारे लोग इसमें ये बोलते हैं कि बहुत कम पद है, तो देखिए आप सभी को ये बताना चाहूँगा कि जो सहायक संचालक जनसंपर्क अधिकारी का जो पिछले बार तीन पद निकला हुआ था, उस तीन पद में भी जो है वो सिलेक्शन हुए हैं। तो कहना चाहिए आप अपने तैयारी को ऐसे करें कि आ, वो जो एक पद है वो भी आपका ही हो। तो इस प्रकार की जब तक आपकी तैयारी नहीं रहेगी आपका सिलेक्शन किसी में भी नहीं होगा। तो इस प्रकार की तैयारी रखिए कि वो एक पद जो है वो आपको प्राप्त हो सके। सही रही बात आगे जो पद है वो भी अलग-अलग, जैसे कि सहायक पशु चिकित्सा अधिकारी AVFO जिसको बोलते हैं, उसकी भी जो भर्ती है CGPSC के द्वारा जो है वो बहुत ही जल्द जो है निकलने वाली है। साथ में उच्च शिक्षा विभाग से इंजीनियरिंग वालों के लिए भी जो है वो निकलने वाली है, मेडिकल में डेंटल वालों के लिए भी निकलने वाली है। धीरे-धीरे आप देखेंगे कि कंटिन्यू भर्तियां आपको देखने को मिलेगी CGPSC से। लेकिन क्या है, इस सभी चीज़ों में थोड़ा सा वक्त लगता है। वक्त इसलिए लगता है कि सारी जो प्रक्रियाएं हैं उसको बहुत सारी चीज़ों से होकर गुजरना पड़ता है, इसी वजह से इस चीज़ सब चीज़ों में क्या है थोड़ा सा लेट होता है। परंतु जैसे जैसे आप देखेंगे, मैंने आपको बताया कि फरवरी में भी जो है वो वैकेंसियाँ निकलेगी, तो आप इस चीज़ के लिए निश्चिंत रहिएगा।
अब रही बात, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था में मेडिकल फील्ड में अलग-अलग चीज़ों में भर्तियां हो रही है। रही बात मेडिकल फील्ड में अगर हम सर बस्तर संभाग की बात करें तो वहाँ का जो पूरा कोटा है, चाहे अलग-अलग चीज़ों का, चाहे वो स्टाफ नर्स हो गया, टेक्नीशियन हो गया, या सहायक ग्रेड टू हो गया, सहायक ग्रेड तीन हो गया, ये इस चीज़ का पूरा का जो पूरा ये सीरीज भर्ती है बस्तर संभाग में वो कंप्लीट हो रही है। अब बचे हुए संभाग जैसे कि रायपुर संभाग, दुर्ग संभाग, बिलासपुर संभाग, सरगुजा संभाग, इन सभी पांचों संभाग जो है वो पूरे के पूरे बचे हुए हैं। चूँकि आप सभी जानते हैं कि दुर्ग, रायपुर और बिलासपुर ये तीनों के तीनों क्या है, जो संभाग है वो मैदानी इलाकों में आते हैं, तो इनकी जो भर्ती होगी वो पहले ऐसा था कि संभागीय स्तर पर होगी नहीं, लेकिन अब उसको चेंज करके क्या कर दिया गया है, व्यापमं के हाथों सौंप दिया गया है। तो बहुत सारे लोगों का जो सवाल आ रहा था कि ये जो भर्ती है मेडिकल फील्ड वालों की भर्ती, तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, देख सकते हैं आप यहाँ पे staff nurse, radiographer, lab technician, नेत्र सहायक अधिकारी, OT technician, refrigerator mechanic, psychiatric nurse और साइकेट्रिक सोशल वर्क, ये जो पद है इसमें आप देखेंगे कि रायपुर, बिलासपुर और यहाँ पे सिर्फ रायपुर और बिलासपुर संभाग का देखेंगे तो रायपुर और बिलासपुर संभाग में देखेंगे तो टोटल दो सौ बहत्तर पद है स्टाफ नर्स के। तो स्टाफ नर्स साथ में असिस्टेंट टेक्नीशियन के ये जो दो पद है इसकी जो भर्ती है वो आपको व्यापमं के माध्यम से 10 फरवरी के बाद जो है इसका विज्ञापन जारी होगा, ऐसा व्यापमं के द्वारा जो अपडेट है वो मिल रही है। साथ में एक ऑफिशियल अपडेट भी है, जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। यहाँ पे ये ऑफिशियल जानकारी भी बताई गई है आपको, आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। यहाँ पे बताया गया है कि व्यापमं के माध्यम से जो बहुत सारे लोग सिविल इंजीनियर की तैयारी कर रहे हैं, सिविल बोलना चाहिए सब इंजीनियर की 400 पद जिसके लिए बहुत दिनों से जो इस दिन का इंतजार चल रहा है, तो वो भी जो है भर्तियां जो है फरवरी महीने में आपको देखने को मिलेगी। लेकिन जो मेडिकल फील्ड वालों के लिए जो भर्तियां हैं वो जो है 10 फरवरी के बाद जो है वो निकलेगी और इसका जो एग्ज़ाम डेट है वो आपको मार्च में जो है प्रस्तावित किया गया है। तो ये जो मेडिकल फील्ड वाले जो कायदे से देखा जाए तो स्टाफ नर्स की जो है बम्पर भर्ती है, दो सौ बहत्तर पद है, तो ये जो भर्ती है वो आपको व्यापमं के ही माध्यम से जो इसकी परीक्षा है वो आपको मार्च में देखने को मिलेगी। वैकेंसियाँ आपको 10 मार्च के बाद देखने, 10 फरवरी के बाद आपको देखने को मिलेगी, लेकिन जो इसका पेपर है वो आपको 10 मार्च में देखने को, मार्च के जो है दूसरा पखवाड़ा 15 मार्च के बाद जो है वो आपको देखने को मिलेगा। ये एक अच्छी न्यूज़ है मेडिकल फील्ड वालों के लिए। रही बात सब इंजीनियर की, तो सब इंजीनियर की जो वैकेंसियां हैं वो भी फरवरी में आएगी। लेकिन आप सभी को बताना चाहूँगा ये दोनों वैकेंसियों के पहले जो है पटवारी की जो वैकेंसियां हैं वो भी प्रस्तावित है। और पटवारी की वैकेंसियां जैसे मैंने आपको कल ही बता दिया है कि पटवारी की वैकेंसियां कब निकलेगी। तो इन सब चीज़ों से आप एक ही माध्यम चुनिए कि आपका कंटिन्यू जो है वैकेंसियां आ रही है, चाहे वो CGPSC में हो या CGVYAPAM में हो। आपको कंटिन्यू जो है मैं CGPSC और CGVYAPAM की वैकेंसियों से संबंधित जो आ, बोलना चाहिए सीधी सी बात अपडेट है वो आपको दे रहा हूँ, ताकि आप अपनी तैयारी पर पूरी की पूरी फोकस करें और अपने आप को तैयारी नहीं करने का जो बहाना है वो ना दे। सिर्फ अपनी तैयारी पर फोकस करिए और जी तोड़ मेहनत करिए, क्योंकि कहीं ना कहीं कंपटीशन बढ़ा है और इस कदर बढ़ा है कि डेढ़ सौ में लोग 121 नंबर भी ला रहे हैं। तो आप सभी उस हिसाब से उस टारगेट को लेकर तैयारी करिए कि वो 121 नंबर से आप ज़्यादा लाएं, ताकि आपका VYAPAM में एक बार में सिलेक्शन हो जाए। तो यही एक पूरा जानकारी देना था। साथ ही जो मैंने आप सभी को बार-बार बता रहा हूँ कि ग्रामीण यांत्रिकी विभाग से मुझे अपडेट मिल रहा है, उन पदों के बारे में भी मैं बताऊंगा, परंतु ये जो बताना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि ये जो सवाल है कंटिन्यू बहुत बार पूछे जा रहे थे, तो इसी वजह से ये जो सवाल के जवाब मेरे को अपडेट भी मिल रहा था और ये सारे बहुत सारे सवालों के जवाब देने थे, इसी वजह से ये अपडेट दिया। आशा करता हूँ कि आपको ये पूरी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें तथा इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा लाइक भी करें। आप सभी का ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।